नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आरपीएफ Constable दो हज़ार उन्नीस का प्रैक्टिस सेट का भाग यह है दोस्तों फोर है, यानी कि यह चौथा भाग है। दोस्तों यह इसमें सभी प्रश्न जो है वह सभी हल सहित प्रश्न रहते हैं। और दोस्तों जो मैंने पहले वीडियो अपलोड कर चुके हैं उनकी लिंक आपको इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यदि आपने वो नहीं देखे हो तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आप एक से लेकर तीन तक वीडियो पहले देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर, यानी फाइकोलॉजी को शैवालों का अध्ययन कहलाता है। ठीक है, फाइकोलॉजी जो रहता है शाखा का नाम है और इस शाखा में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर दूसरा है, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी पर कहाँ स्थित है? नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह पुणे के अंदर स्थित है। ठीक है, कहाँ पर? पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न है, मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह दिल्ली के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर, अंगूर का उत्पादन किससे संबंधित है? या अंगूर का है जो इसका उत्पादन से जो शाखा संबंधित है वह है ऑप्शन नंबर डी, यानी बीटी कल्चर के अंतर्गत अंगूर का जो भी होता है उसका खोज होती है या फिर नई नई तकनीकी आती है, इस शाखा के अंतर्गत इसका संबंध है। किसका? बीटी कल्चर से संबंधित है अंगूर का उत्पादन। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न है, नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? जो नेत्र रोग होता है उसका चिकित्सक क्या कहलाता है? दोस्तों यह कहलाता है ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, यानी कि ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट कहलाता है नेत्र रोग चिकित्सक को। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर, वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह है इज्जत नगर के अंदर स्थित है। कहाँ पर? ऑप्शन नंबर सी यानी इज्जत नगर के अंदर यह स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर, विज्ञान की किस शाखा में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? दोस्तों पक्षियों का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो यह दोस्तों ऑर्निथोलॉजी दो के अंतर्गत किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह गांधीनगर गुजरात के अंदर स्थित है। ठीक है, कहाँ पर? गांधीनगर। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है।
इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्था कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान दोस्तों यह करनाल के अंदर स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न है, वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? वायरस का अध्ययन कहलाता है दोस्तों वायरोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? वायरोलॉजी। इसके बाद अगला प्रश्न है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र दोस्तों यह ट्राम्बे के अंदर स्थित है। कहाँ पर है दोस्तों? ट्राम्बे के अंदर यह स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न है, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर दोस्तों यह गुड़गांव के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन दोस्तों पैथोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है या पैथोलॉजी शाखा में किया जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? दोस्तों कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा कहलाती है एंटोमोलॉजी। क्या कहलाती है? एंटोमोलॉजी कहलाती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? दोस्तों यह लैमार्क एवं ट्रेविलियस द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? चिकित्सा शास्त्र का जनक दोस्तों हिप्पोक्रेटस को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर, ट्यूबरक्लोसिस रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? ट्यूबरक्लोसिस रिसर्च सेंटर दोस्तों यह चेन्नई तमिलनाडु के अंदर स्थित है। कहाँ पर? ऑप्शन नंबर सी है, चेन्नई के अंदर स्थित है। ऑप्शन इसके बाद अगला प्रश्न है, सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी कहाँ पर स्थित है? सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी है दोस्तों इंदौर मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है, इंदौर में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है, मधुमक्खी पालन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? मधुमक्खी पालन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? दोस्तों एपीकल्चर के अंतर्गत मधुमक्खी पालन जो है वह शाखा के अंदर किया जाता है। कौन सा मधुमक्खी पालन किया जाता है? एपीकल्चर शाखा के अंतर्गत, ठीक है।
इसके बाद अगला प्रश्न है, भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है? या भूकंप का अध्ययन कहलाता है दोस्तों सीस्मोग्राफ। सीस्मोग्राफ से शाखा है तो जिसमें भूकंप का अध्ययन किया जाता है। ठीक है दोस्तों, ये दोस्तों यही वीडियो अब होता है यहीं पर समाप्त। तो यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।